हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल पे साधना ब्लॉक्स आज के वीडियो पे मैं आपको एक वाल हेंगिंग बनाना सिखाऊंगी जोगी उन से और पाटन से मैंने बनाए हैं तो वीडियो के साथ अंतक बने रहिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने बागल में बैल आइकन उसे दबाना ना बुने ताकि मेरे द्वारा बनाए के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुच सके तो हम वाल हेंगिंग बनाना सुरू करते हमें चाहिए उन मैंने दो कलर की उन लिया है एक वाइट कलर का और एक बनाना है तो उसके लिए मैंने काट्टुन लिया है और तुमोटि लिए हैं तो इस तरह की मोटी यहosphine फ़ोर्टी ज़ाइट लगेगी यह दो मॉटी पर में लगेगी ज्यादा तर इसमें golden का यूज होगा और यह मोती कहीं कहीं यूज होगा तो ज्यादा तर मोती हमारा golden यूज होगा तो पहले आप जो भी color आप लेना चाहते हो आप ले लिए और जो भी हम बनाएंगे सेम तो सेम उसी तरह का यह भी बनाएंगे पहले मैं आपको बता देती हूं कि कैसे बनाना है तो मैंने orange color का flower ले लिया यह सब को साइट कर लेते हैं तरह पॉंपण को रोल करते हैं उससे हम रोल करेंगे अगर आपका है जो आपका त्ला है आप जादा रोटेट कर सकते हो अगर आपका धागा मूंटा है जो आपको 50- מूटा दो गांस हूंटां कि अभान मीट्टा एक ऊड़िए यह बिचनी मिधियम में औरी पतला अगर आपका अधा का मीडियम में हैं तो इसको आपको 50 times you change अगर आपका इससे भी पतला है तो आहनेड़ टाइम ऑन्रेट कर लिएगा थी निच का इसको लेना है तो तीन इंच मेने वे और ंगली आप ले रहे हैं तो चार रोमारी है इसकी हम साइज लेगी इसमें कि अप poriser 10 अब्सक्राइब पारिवे मких नीकाल लेंगे और इसको बीचों wave करके हम धागे को बांधनी कि तो हम अब इसको उंगली से निकाल लेंगे और इसको बीचो बीच करके हम धागे को बांधने के बाद यह जो हमारा इस तरफ का है और इस तरफ का है हम इसको कट कर लेंगे इसको कट करने के बाद इस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ आप भी उसी तरह से करिएगा इस तरह से करके इसको बराबर में और जो इसका बड़ा धागा निकलेगा तब जो ऊपर नीचे रहेगा उसको हम बराबर से कट कर लेंगे तो सेम इसी साइज के जो हमने ये बनाया है सेम इसी साइज के चार औरेंज कलर का बनाएंगे और चार वाइट कलर का बनाएंगे चार और चार वाइट बनाके हम पहले कंप्लीट कर लिया है अभी हम नीचे लटकन लटकाएंगे वह भी हम पहले बनाके कंप्लीट कर लेते है लटकन में आपको एक बता देती कैसे बनाना है लटकन सेम पर उसी तरह से आप सभी बनाएंगे, और उरेंज। धागा से बता रही हूं अगर आपको उइड धागा से बनाना तो आप बना सकते हुं लेकिन जो भी तो लटका आप सेम होना चाहिए तो मैं औरेंज ले रही हूं, तो औरेंज का मैं इसमें 25 टाइम्स रोटेट करूंगी इसको 25 टाइम्स रोटेट कर दिया है, अभी मैं इस धागे को यहां पे कट कर लूँगी और कट करूने के बाद जो भी हमारा और अलटरनेट धागा है, यहां फिर इसको रहते हे इसे लिए, और और इसके अंदर से तो दोनों को चौर को निकाल लेग, कि यहां पर में तैप से दॉढ़ावानले और यह थाफे या और अपर से खोड़ा कि यहां पर मेसा मैं अभी यहां के दीचायों देती हूं नहीं दो खब मायंगे और एक को हम इस तरफ से घुमाएंगे और यहाँ पे हम गांट डार लेंगे और गांट लगाने के बाद जो हमारा एक्स्टा धागा रहेगा उसको हम कट करके निकाल लेंगे झाल लिए के बर्बाबर कर से निटक подум भी लिए घ्वरेंगे आप यह सेम इसी तरह से और 6 रचीक मरें बनाके इसको लगाके 7 और 6 बनाके हम complete कर लेते हैं तो आप जैसे कि देख रहे हैं कि मैंने same to same उसे ही साथ हमने complete कर लिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हमारा लटकन भी साथ हमारा complete हो चुका है एक में flower आपको बता देती कि कैसे बनाना है same to same उसी तरह से आपको बनाना है तो आप जो मैंने starting में pen लिया था तो आप pen pencil जो भी है उसे ले लिजेगा और इस तरह से यहां पे रखिएगा और इस उगली से इसको दबा के रखिएगा और यहां पे यह उपर पे इस तरह से करते हुए हम यह नीचे की तरफ जाएंगे इसको मैं 25 time रोटेट करूंगे हो दीडें हम दीचेंगे उस तरह से और फीर हम बरावर करके हम धागे को कट कर से इस तरह से और जो बी चलर ले रहे हो तो उसका आप चार को आए घुचह सब बनाएगा और यह और वाइट कलर का मैं 11 बनाओंगी इस तरह का fine 11 यह prepared जो भी फma रर Southeast तो एक color का आप 4 बनाईएगा और दूसरे color का 11 बनाईएगा फूल तो ये पहले हम बना के flower complete कर लेते हैं उसके बाद मैं आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने ये flower बना के complete कर लिया है आप देख सकते हो कि एक color का 11 है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा और ये चार तो एक color का 11 है और एक color का 4 ये flower हमारा बनके complete हो चुका है अभी हम last में cardboard लेंगे तो हमने cardboard ले लिया है इसको हम circle type में cut करेंगे तो मैंने draw किया है और इसका कोई measurement नहीं है आप अपनी हिसाब से आप circle draw कर सकते हो उस हिसाब से आपका flower होगा तो मैंने circle draw किया है आप देख सकते हो ये लिखी ये जो हमारा जो ये बौर ये इतना है इतना ही हमें चाहिए ये सभी हमें extra cut करके इसमें से निकालना है तो हम इसको कट करके पहले निकाल लेते तो आप आराम से और किसी की मदद से आप कट करके निकाल लेते तो आप आराम से और किसी की मदद से आप कट करके निकाल लेते तो इसको कट कर लिया है अब अब के निकालेते हैं, इक तो इसे लिक्ट अगर मैं और रहे हैं, इसने कर लिख कर लिया है, आप मैं तयों ले YUM, अब निकालेते हैं, आप अपको इसा भी झुण से कवर कर सकते हैं, जो भी आपको refract तो बंघा से उन से कवर कर रही हूं, हम यहां पे होट गलु गम लगा देते हैं ताकि ये जो हमारा उन है इस पर चिपक जाए हॉद गलू गम लगाने के बाद हम इस पर उन को अच्छे से बठा देंगे इस तरह से अब इसको हम यहां से लेकर के पूरे एंड तक हम इसको उन से कवर कर लेंगे जैसे कि आप देख सकते कि हमने यह रिंग को पूरा कवर कर लिया है दोनों तरब से कवर हो चुका है और उन से ही कवर किया है तो अभी यह हमारा रिंग भी कवर हो गिया है हमारा फूल भी बन ग तो मैं आपको एक लटकन बना के दिखात देती हूं कि कैसे लटकन बनाना है उसी तरह से आपको सारे लटकन को बनाने है पहले हम एरिंग को साइट कर लेते हैं और मोती ले लेते हैं तो इसमें मोती लगेगी और जिस कलर का ये उन हैं इससे हम लटकन बना रहे हैं उसी कलर क ये लटकन लहा ही तो मैं इतना ले रही हु, आपको जितना लटकन रखना है उतना कर ले Hun मैं इतना ले रही हुम उतना फिष्मारो동 फॉफड्स अभी हम इसमें जो हमारा ये ऊपर है ये वाला जो छोटा वाला साइज का छेद है उसमें हम इसको डालेंगे तो उसके लिए हम इसको सुई को बराबर करके इसमें से हम निकालेंगे और फिर हम इस तरह से लेंगे और यहां पर हम गांट बान लेंगे गांट बानने के बाद जो हमारा एक्स्टा धागा है उसे हम निकाल लेंगे अभी फिर हम एक वाइट कलर की मोती लेंगे यह जो हमारी वाइट कलर की मोती है यह वाली एक लेंगे उसके बाद हम एक टावर लेंगे, जो हमने फोटा वाला बनाया था, वाइट कलर का वो डील हम फ्लावर लेंगे, यह वाइट कलर का हम फ्लावर लेंगे, तो इसको हम इस मोती को पहले हम इसके उपर चिपका देते हैं, इसके लिए हम होट गुलू गम का इस्तमाल करेंगे, और हम इसमें साथ फ्लावर में हम इस तरह से मोती चिपका दें तो अभी हम सभी पर ये मोती को हम चिपका लेते हैं तो इस तरह से हॉट गुलुम् लगाएंगे और हम darmas देंगे तो हमने इन शातों पर हमने डाल दिया है मोती को अभी हम इसके पीछे हम होट गुलू गम डालेंगे इस तरह से पीछे होट गुलू गम डालेंगे होट गुलू गम डालने के बाद इसको हम इस तरह से रखेंगे और जो यह हमारा धागा है जिसमें हमने यह लटकन लगाया इस धागे को हम यूं हम रख देंगे इस तरह से हमको ऐसे चिपकाना है कि यह धागा हमारा दिखे नहीं उस तरब से इसलिए हम पीछे से हॉट गलू गम लगा के और इसको हम का लेंगे इसके डालने के बाद हम एक और वाइट मोथी डालेंगे तो उसमें अभी यह वाइट मोथी हम डालेंगे ऐस से यह हमारा लटकन बन गया है तो यह हमारा यह बन के तयार हो चुका हैं अभी हम इसось तरह से जो मी smaller चोटा करते जाएंगे इससे हम टिन इधर और तिन इधर बनाएंगे उसका सबस्कर करते हैं तो पहले हम घंचा ले लें एक तौरinary c तो जो हमारा और हम इसा तरब गद धागा कोईसे घुट कर लेंगे तो जो हमारा इसके बात जो होगा इधर वाला वो और इधर दोनों बरावर उसमें बरावर लेते यह लेता है इधर शॉए में अपी द्वालभर एट रख रावर के बाद गांट डाले बाद यह स्सलीप करने के बाद करने के बाद आभ हम करने के बाद अब हम इसमें लेंगे एक वाइट मोति अगर अब चाह हो तो इस मोती से जएसे में इसे निकाल सकते हो एध Arin मैं बना रही हूं उस तरह से आप बना सती हो इसके उपर अभी हम अब डालेंगे इसके उपर हम इस धागे को चिपकाएंगे अभी फिर हम लेंगे एक वाइट मोती और अभी हम लेंगे पूरे 20 मोती जो हमारा गोल्डन मोती अभी है तो उसको हम 20 मोती अभी इसके अंदर ड यह समक्क् committees हो गया ब्याएंओ और हम इसको हम इसा में ढ scor लेंगे और हम गांड वांद लेंगे और फिर एक व्यव्य मोति्टी ये वाला थावर लेंगे इसके ऊपर हम पड़ागे को आदेंगे फिर एक व्यवयट मोति अब लिए लेंगे पंदरा गोल्डन मूति अभी हम इसमें जो ये हमारा है इसमें हम लेंगे 10 वाइट मोती ये हमारा 25 था अभी इसमें हमने 20 लिया इसमें हमारा 15 और इसमें हमारा 10 गोल्डन कलर की मोती आईगी तो अभी दस हो गिया तो सेम टू सेम ये इसमें मोती डाले है पंदरा और तीन हम के साइज में हम बना के कम्पीट कर लेंगे आप देख सकते हमारा बन के कम्पीट हो चुका है तो हमने लटकन इसलिए बनाए क्यूंकि हमें पहले लटकन उसमें जोड़ना है जो हमने रिंग युसमें हमें पहले लटकन जोना उसके बाद हम सभी फ्लावर जोरिंगे तो इसलिए मैंने यह लटकन वी पहले पहली आपको बना के बोला रेड़ी करने के लिए अभी हम इसको लटकन इसमें हम डालेंगे, तो हम इसमें भी hot glue gum का ही इस्तमाल करेंगे, तो अभी हम एक लटकन जो हमारा सबसे बड़ा है, बीच वाला, वो ले लेते हैं, और उसको हम यहाँ पे, किसी भी साइज में कहीं पे भी हम, को हम बान देते हैं, इस तरह सी आएगा फरी हम दालेंगे, तो पीछे हमारा हमने, यहाँ पे, हम पे हम अभी लटकन ने ले लेंगे इसके ४र उजिवाम ँश्क को रखेगा, तो यहाँ पे, हैले यह फां पहब कर को Soulँ पर अपोजिट में आपका यह चिपक जाएगा और इसके बाद हम यह धागे को यहां पे यह हमारा एक यहां पे सबसी सिर्ट पर चिपका देंगे अभी इसको हम फूरा गाप डालकर इक दूंगली का गाप गाप दालेंगे इसको हम डालेंगे तेहां पर फिर दो एगली को गया फिर इस को यहां पर टालेंगे फिर दो एगली डालेंगे पहले सिर्का लेजरोगा, फिर दो एगली बेटी लिय्ट पहले से चैपयते रिकल्ड bisher When I first saw you, I knew this When I'm with you, I feel so useless I feel diluted, my heart's been wounded Silhouettes of you are like a taunt Never really know just what you want With you, I don't ever feel calm I can feel the sweat inside my palm Play with me like cats in the street You don't understand the pain it brings You don't ever wanna give me wings You don't ever wanna set me free But if I lay down and you can see that this is complete Now we will put it on the floor We will put it on the floor We will put it on the floor First, we will put it on the floor This is our end This should be here We will put it on the floor We will put it on the floor We will put it on the floor This should be put on the floor We will put it on the floor And also lain as if water糸用 We will put it on the floor This is the upper floor 나온 the floor We will put it on the floor We will put it on the floor We will put it on the floor कि ऐसा ने के बाद ऑपर इसके उपर हम गोल्डण मोती एक एक मोती सबकियो अभी स में तो वाम कंप्लीट हो गया अभी का यैंग करने के लिए हैंडल邊 विल्री तो हम हैंडल करेंगे तो यह इतना हमारा हैंगिंग का बना चाहिए तो यह इतना धागा ले लेंगे और फिर से में वाइट कलर का हम इतना ही देलेंगे तो हमने इतना वरा धागा ले लिया है अब इसको हम इस तरह से राउंड कर लेंगे यह इस तरह से घुमाएंगे गुमाने के बाद दोनों का एंड हम पकर लेंगे और फिर इसको यह अपने आप इस तरह से आजाएगा तो यह डिजाइन हो जाता है फिर इसको हम इस तरह से हम रख टिपकाएंगे उस पर इसको हम पीछे से बैक कर लेते हैं और जो यहां से अपोजित हमारा आता है यहां प पर इस धागे को हम चिपका देंगे यह थोड़ा ड्राय होने के बाद यह इसमें चिपक जाएगा अच्छे तो यह हमारा वाल हंगिंग बनके कम्प्लीट हो चुका है आपको मैं थोड़ा ऊपर से दिखाती हूं बहुत ही प्यारा और सुन्दर दिख रहा है मैं आपको थोड़ा ऊपर करके दिखाती है अब देख सकते हो कितना प्यारा सुन्दर दिख रहा है आपको यह वीडियो कैसा लगा यह कमेंट में जरूर बताइएगा और मेरे चैनल पे पहली बाहर आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बगल में बैल आइकनल से तक पहुँच सके तो आपको यह वाल हैंगिंग कैसा लगा यह कमेंट में जरूर बताइएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाय टेक केर